हेलो दोस्तों, मैं पूजा सक्सेना फिर से आपके सामने हाजिर हुई हूँ TGT PGT Mathematics notes के साथ में। एक तरफ तो हमारा चल रहा है Questions का कलेक्शन, एक तरफ चल रहा है प्रीवियस ईयर्स के Questions और एक तरफ हम प्रोवाइड कर रहे हैं आपको Matrix. सबसे पहले हमने बताया कि Matrix कितने टाइप की होती हैं, फिर हमने Matrix की प्रॉपर्टी को डिस्क्राइब किया। अब हम Matrix से रिलेटेड उन Questions के बारे में पढ़ेंगे जो question TGT PGT point of view से इम्पॉर्टेंट हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। If A is square matrix and A dash is its transpose, यदि एक स्क्वायर Matrix है और ए डैश उसका क्या है, ट्रांसपोज है, तो A plus A dash by two हमेशा symmetric matrix होती है। याद रखिए A plus A dash by two क्या होती है, symmetric matrix होती है। तो symmetric matrix क्या होती है, यदि किसी का ट्रांसपोज उस Matrix के इक्वल हो जाए तो उसे हम कहते हैं symmetric matrix. यदि हम बात करें एक स्क्वायर Matrix है, ए डैश उसका ट्रांसपोज है, तो A minus A dash upon two हमेशा याद रखिएगा स्क्यू सिमेट्रिक होती है। A plus A dash by two तो हो जाएगी symmetric Matrix और A minus A dash by two हो जाती है skew symmetric matrix. यदि कहीं आपको चेक करने को आ जाए कि skew symmetric matrix है या नहीं, तो पहले देख लेना कि डायगोनल के सारे एलिमेंट ज़ीरो हैं या नहीं है। यदि एक भी एलिमेंट ज़ीरो नहीं है, इसका मतलब वो skew symmetric matrix नहीं है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इसके बारे में। यदि ए और बी symmetric matrix है, symmetric matrix का मतलब है कि ए का ट्रांसपोज ए के इक्वल होगा, बी का ट्रांसपोज बी के इक्वल होगा, ठीक है। अच्छा, सेम ऑर्डर की हैं, तब A B minus B A किस तरीके की Matrix होगी, ज़रा देखते हैं किस तरीके की Matrix होगी। हमने क्या किया, A B minus B A का ट्रांसपोज कर लिया। जब इसका ट्रांसपोज कर लिया तो मैं यहाँ आपको एक फॉर्मूला बताना चाहती हूँ। ए माइनस बी का ट्रांसपोज होता है ए का ट्रांसपोज माइनस बी का ट्रांसपोज, और ए बी का होल ट्रांसपोज होता है बी डैश ए डैश। तो हमने क्या किया कि भाई इसे सेपरेट कर लिया, ए बी का ट्रांसपोज माइनस के बी ए का ट्रांसपोज। अब इसे फॉर्मूले से ओपन कर लिया तो ये हो गया बी का ट्रांसपोज ए का ट्रांसपोज माइनस ए का ट्रांसपोज बी का ट्रांसपोज। अब क्या किया जाए भाई, क्योंकि ये क्या है, ए और बी दोनों ही कैसी Matrix हैं, symmetric matrix हैं। इसका मतलब ए डैश तो ए के बराबर होगा और बी डैश बी के बराबर होगा। तो हमने बी की डैश की जगह बी रख लिया, ए डैश की जगह ए रख लिया, ए डैश की जगह ए रख लिया, बी डैश की जगह बी रख लिया। अब हमने क्या किया, इसमें से माइनस कॉमन ले लिया, माइनस कॉमन ले लिया तो ये वही फॉर्म बन गई A B minus B A, यानी ए बी माइनस बी ए का ट्रांसपोज इसके नेगेटिव साइन के इक्वल आ रहा है। इसका मतलब Matrix कैसी है हमारी, skew symmetric matrix है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कि यदि ए और बी orthogonal matrix हैं, क्या हुए, orthogonal matrix हैं, तो हमेशा माइंड में रखना है कि ए बी जो Matrix हमें मिलेगी वो भी हमेशा ऑर्थोगोनल ही होगी।
एक ही क्वेश्चन और TGT या PGT में कभी कभी देखने को मिल जाता है। यदि डी की वैल्यू हो diagonal of D one, D comma D two, D three, D N, जहाँ डी आई जो है यानी ये जो टर्म्स हैं ये ज़ीरो नहीं हैं और आई वेरी कर रहा है वन से लेकर एन तक। अच्छा, अब क्या करेंगे हम, तो हम डी इनवर्स की वैल्यू क्या होती है, ये टर्म सेम रहता है बस इन सभी का भी इनवर्स हो जाता है, तो D one inverse, D two inverse, D N inverse. तो देखने में तो टफ लगेगा कि भाई इसका इनवर्स कैसे निकाला जाए, लेकिन बड़ी आसानी से हम इसका इनवर्स भी निकाल सकते हैं। नेक्स्ट हमें देखना है कि यदि ए एक skew symmetric matrix है ऑड ऑर्डर की, कैसी ऑर्डर की, ऑड ऑर्डर की, तो एडजॉइंट ऑफ ए बिना सोचे समझे लिख देंगे ज़ीरो होता है। ठीक है दोस्तों, यदि ए एक skew symmetric matrix है ऑड ऑर्डर की, तो एडजॉइंट ऑफ ए ज़ीरो होता है। यहाँ आपको चेक करने की ज़रूरत नहीं कि आप पहले बना रहे हैं skew symmetric matrix, वो भी ऑड ऑर्डर की, फिर बाद में आप उसको चेक कर रहे हैं, इतना टाइम हमारे पास नहीं है। तो हम डायरेक्ट क्या लिखेंगे कि उसका आंसर क्या होता है, उसका एडजॉइंट का मॉड क्या होता है, ज़ीरो होता है। चलिए दोस्तों, Matrix में हम आगे Questions को सॉल्व करेंगे और समय समय पर आपको इस तरीके के Questions जो डायरेक्ट एग्जाम में पूछे जाते हैं उसका कलेक्शन भी प्रोवाइड करेंगे। यदि दोस्तों आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं, Questions का कलेक्शन पसंद आ रहा है, एक्सप्लेनेशन पसंद आ रहा है, तो प्लीज़ मेरे वीडियोस को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि इस तरीके की वीडियोस आपको मिलती रहें। ओके, बाय बाय दोस्तों।